हत्या के मामले में आजीवन कारावास काट रहा आरोपी पेरोल जम कर पिछले चार महिने से फरार चल रहा था सूचना के आधार पर एसोजी पुलिस ने उसे लिमबायत शेत्र में से दबोंच लिया है मिली हुई जानकारी के मताबिक आरोपी यासिन उर्फे दूधी हारुन घाची लिमबायत के खानपुरक शेत्र में से एसोजी पुलिस ने गिरफतार कर लिया है आरोपी भूज पलारा श्पेशियल जेल में आजीवन केत की सजा काट रहा था उसके खिलाफ वर्फ 2014 में सुरेंदर नगर के सिटी पुलिस थाने में हत्या का मामला दर्च किया गया था 23 दिसंबर 2020 से 6 फरवरी 2021 तक उसे पैरोल पर छोड़ा गया था और 7 फरवरी को उसे वापस जेल में हाजिर होना था लेकिन वो पैरोल पर फरार हो गया था पिछले कुछ दिन से वो लिमबायत के खानपुरा में अपने दोस्त के घर पर रुका हुआ था जहां से पुलिस ने उसे गिराफतार कर आगे की जात सुरू की है रिपोर्ट बाई परविन पठान समाचार इंडिया नियूस सूरत